हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम लोग मध्यकालीन भारत के इतिहास के अंतर्गत विजयनगर साम्राज्य के दूसरे पार्ट को इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, तालीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर साम्राज्य में कौन से राजवंश के राज था? तो इसका उत्तर है तुलुव राजवंश का। तालीकोटा का युद्ध 23 जनवरी 1565 ईस्वी को हुई थी। इस युद्ध में दक्षिण भारत के चारों मुस्लिम राज्यों ने मिलकर विजयनगर को पराजित किया था। उस समय विजयनगर का शासक तुलुव राजवंश के सदाशिव राय था और इसके मंत्री का नाम राम राय था। तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर के पराजय के साथ विजयनगर का पतन प्रारंभ हुआ था। तालीकोटा के युद्ध को ही हम राक्षसी तांगड़ी का युद्ध एवं बेनीहट्टी के युद्ध के नाम से भी जानते हैं। उस समय के दक्षिण भारत के मुस्लिम राज्यों में शामिल किया जाता है बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर एवं बीदर को। विजयनगर की धरती पर चार राजवंशों ने शासन किया था। संगम राजवंश, शालुव राजवंश, तुलुव राजवंश और अरविडु राजवंश। अब आइए चलते अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, विजयनगर शहर के और किस नाम से जाना जाता है? तो विजयनगर शहर को हम्पी के नाम से जाना जाता है। विजयनगर शहर को हम हम्पी के नाम से भी जानते हैं। हम्पी वर्तमान समय में कर्नाटक के बेलारी जिले में स्थित है। हम्पी विजयनगर साम्राज्य की पहली राजधानी थी। विजयनगर का अर्थ होता है जीत का नगर। अब अगला प्रश्न है, कौन से युद्ध से विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था? तो इसका उत्तर है तालीकोटा का युद्ध। तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था। दक्षिण भारत के चार मुस्लिम राज्यों ने विजयनगर की धरती पर आक्रमण किया। इसे हम तालीकोटा के युद्ध के नाम से भी जानते हैं। इस प्रकार तालीकोटा का युद्ध 23 जनवरी 1565 ईस्वी को हुई थी। इस युद्ध में विजयनगर की धरती पर पराजय का सामना करना पड़ा था। यहीं से विजयनगर का पतन प्रारंभ हुआ था। तालीकोटा के युद्ध को हम राक्षसी टांगड़ी का युद्ध एवं बेनीहट्टी के युद्ध के नाम से भी जानते हैं। दक्षिण भारत के चार मुस्लिम राज्यों में शामिल किया जाता है बीजापुर को, गोलकुंडा को, अहमदनगर को और बीदर को।
अब अगला प्रश्न है, विजयनगर राज की स्थापना की थी किसने? तो इसका उत्तर है हरिहर और बुक्का दो भाइयों ने। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर तथा बुक्का ने 1336 ईस्वी में की थी। उसके पिता संगम के नाम पर उनका राजवंश संगम वंश कहलाया। हरिहर और बुक्का काम्पली राज में मंत्री थे। मोहम्मद तुगलक ने जब काम्पली को विजित किया तब हरिहर और बुक्का को बंदी बना लिया। इन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया। बाद में उन्हें दक्षिण के विद्रोह को शांत करने के लिए, सॉरी, शांत करने के लिए भेज दिया गया। वे उस कार्य में सफल नहीं हुए और अंत में एक संत विद्यारण्य के प्रभाव में आकर पुनः हिंदू बन गए। विजयनगर को स्थापित करने के लिए हरिहर एवं बुक्का ने अपने गुरु विद्यारण्य तथा वेदों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायन से शिक्षा ली थी। इस साम्राज्य के चार राजवंशों संगम वंश, तालुव वंश, सॉरी सालुव वंश, तुलुव वंश, अराविडु वंश थे, ने लगभग 300 वर्षों तक शासन किया। विजयनगर साम्राज्य की राजधानियां क्रमशः अनेगोंडी, विजयनगर, वेनुगोंडा तथा चंद्रगिरी थी। अब अगला प्रश्न है, इनमें से किसने कृष्ण नदी की सहायता, सॉरी, सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नए नगर की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज पर शासन करने का दायित्व लिया, जिसके बारे में माना जाता है कि कृष्णा नदी से दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता की है? तो इसका उत्तर है हरिहर प्रथम ने। हरिहर प्रथम के कृष्ण नदी की सहायता, सॉरी, सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नए नगर विजयनगर की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज का शासन करने का दायित्व लिया, जिसके बारे में माना जाता था कि कृष्णा नदी से दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता अर्थात भगवान विरूपाक्ष की है। अब अगला प्रश्न है, अपनी मदुरा विजय कृति में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन करने वाला कवयित्री थी कौन थी? तो इसका उत्तर है गंगा देवी। तेरह सौ बावन से तिरपन ईस्वी में हरिहर प्रथम ने मदुरा विजय हेतु जो सेनाएं भेज एक कुमार सॉरी एक कुमार सबल के नेतृत्व में तथा दूसरी कुमार कंपन के नेतृत्व में। कुमार कंपन अडियार ने मदुरा को जीतकर उसे विजयनगर में शामिल कर लिया। उसकी पत्नी गंगा देवी ने अपने पति की विजय का अपने ग्रंथ मदुरा विजय में सजीव वर्णन किया है। कुमार कंपन बुक्का राय प्रथम का पुत्र था। अब अगला प्रश्न है, विजयनगर के उस पहले शासक की पहचान करें जिसने बहमनियों से गोवा को छीना था। तो इसका उत्तर है हरिहर द्वितीय ने। तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में बुक्का की मृत्यु के बाद उसका पुत्र हरिहर द्वितीय सिंहासन पर बैठा। उसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। उसने कनारा, मैसूर, त्रिचना एल्ली, कांची आदि प्रदेशों को जीता और श्रीलंका के राजा से राजस्व वसूल किया था। बहमनी राज से भी उसका संघर्ष हुआ। तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में सुल्तान मुजाहिद ने अपने राज पर आक्रमण किया, किंतु सफल नहीं हुआ। हरिहर द्वितीय की सबसे बड़ी सफलता पश्चिमी बहमनी राज से बेलगांव और गोवा छीनना था। वह शिव के विरूपाक्ष रूप का उपासक था। अब अगला प्रश्न है, विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? तो इसका उत्तर है कुली कुतुब शाह के साथ। विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध गोलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। गोलकुंडा में कुतुब शाही वंश की स्थापना कुली कुतुब शाह ने की थी। जब कृष्णदेव राय उड़ीसा के साथ युद्ध में व्यस्त था, तब कुतुब शाह ने विजयनगर की सीमा पर स्थित पांगल और गुंटूर के दुर्ग पर आक्रमण किया तथा वारंगल, कोटविदु आदि के किले जीत लिए। इसके बाद में उसने विजयनगर पर आक्रमण करने का प्रयास किया। कृष्णदेव राय और कुतुब शाह के बीच संघर्ष हुआ, जिसमें कुतुब शाही सेना पराजित हुई थी। अब अगला प्रश्न है, कृष्णदेव राय ने के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? तो इसका उत्तर है आठ तेलुगु कवि। कृष्णदेव राय का शासनकाल विजयनगर में साहित्य का क्लासिकी युग माना जाता है। इसके दरबार को तेलुगु के आठ महान विद्वान एवं कवि सुशोभित करते थे, इसलिए इसके शासनकाल को तेलुगु साहित्य का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज की भी उपाधि धारण की थी। अष्टदिग्गज तेलुगु कवियों में पेड्डाना सर्वप्रथम था जो संस्कृत और तेलुगु दोनों भाषाओं का ज्ञाता था। उसकी प्रमुख रचनाएँ स्वारोचिर संभव और मनुचरित है। कृष्णदेव राय स्वयं एक उत्कृष्ट कवि और लेखक थे। उसकी प्रमुख राय स्वयं एक उत्कृष्ट कवि और लेखक थे। उसकी प्रमुख रचना आमुक्त माल्यद थी, जो तेलुगु भाषा के पाँच महाकाव्यों में से एक है। इसके अतिरिक्त कृष्णदेव राय को कला और निर्माण कार्य में भी रुचि थी। उसने नांगलपुर नामक नगर की स्थापना की। उसके समय में पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पायस ने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की। बाबर ने अपनी आत्मकथा में कृष्णदेव राय को भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया है। अब अगला प्रश्न है, इनमें से किसे आंध्र भोज भी कहा जाता है? तो इसका उत्तर है कृष्णदेव राय को। अगला प्रश्न है, अष्टदिग्गज किस राजा से संबंधित है? तो अष्टदिग्गज जो है कृष्णदेव राय से संबंधित है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध विजयनगर शासक कृष्णदेव राय के अधीन किस साहित्य का स्वर्ण युग था? तो इसका उत्तर है तेलुगु साहित्य का। अगला प्रश्न है, कृष्णदेव राय ने किस नगर की स्थापना की थी? तो कृष्णदेव राय ने नांगलापुर नगर की स्थापना की थी। कृष्णदेव राय का शासनकाल विजयनगर में साहित्य का क्लासिकल युग माना जाता है। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज, आंध्र पितामह आदि उपाधियाँ धारण की थी। स्थापत्य कला के क्षेत्र में कृष्णदेव राय ने नांगलापुर नामक नए नगर की स्थापना की थी। उसने हजारा एवं विट्ठल स्वामी नामक मंदिर का निर्माण भी करवाया था। अब अगला प्रश्न है, विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था? तो इसका उत्तर है कृष्णदेव राय के शासनकाल में। विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर कृष्णदेव राय के शासनकाल में निर्मित हुआ था। अब अगला प्रश्न है, अब्दुल रज्जाक विजयनगर आया था किसके काल में? तो इसका उत्तर है देवराय द्वितीय के राज्य काल में। फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक संगम वंश के सबसे प्रतापी शासक देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर आया था। अगला प्रश्न है, निकोलो कॉन्टी कौन था? तो निकोलो कॉन्टी जो है इटली की एक यात्री जिसने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। अगला, अब आइए चलते इसके विस्तार को पढ़ते हैं। निकोलो कॉन्टी इटली का एक यात्री था जिसने देवराय प्रथम के शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। निकोलो कॉन्टी ने नगरों में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों दीपावली, नवरात्र आदि का वर्णन किया है। इसने दस प्रथा का, सॉरी यहाँ दास प्रथा होगा, इसने दास प्रथा का विस्तृत विवरण दिया है। निकोलो कॉन्टी ने लिखा है, विजयनगर साम्राज्य में विशाल संख्या में दास हैं जो कर्जदार अपना ऋण अदा नहीं कर पाते हैं, उन्हें ऋणदाता द्वारा अपना दास बना दिया जाता है। अगला प्रश्न है, वैदिक ग्रंथों में भाष्यकार सायन को आश्रय प्राप्त था किसका? तो इसका उत्तर है विजयनगर राजाओं का। वैदिक ग्रंथों के भाष्यकार सायन को विजयनगर राजाओं का आश्रय मिला था। संगम के पांच पुत्रों ने, जिनमें हरिहर और बुक्का सर्वाधिक प्रसिद्ध थे, तुंगभद्रा के उत्तरी तट पर स्थित अनेक गोंडी दुर्ग के सम्मुख उसके दक्षिण तट पर विजयनगर शहर एवं राज की नींव डाली थी। अपने इस साहसिक कार्य में उन्हें तत्कालीन प्रसिद्ध ब्राह्मण, साधु एवं विद्वान माधव विद्यारण्य तथा उसके भाई वेदों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायन से प्रेरणा मिली थी। अब अगला प्रश्न है, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ था? तो इसका उत्तर है तालीकोटा का युद्ध। पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा के प्रसिद्ध युद्ध में बहमनी राज्यों की संयुक्त सेनाओं ने विजयनगर को पराजित किया था। इस संयुक्त सेना ने केवल बरार शामिल नहीं था। फरिश्ता के अनुसार यह युद्ध तालीकोटा में लड़ा गया, किंतु युद्ध का वास्तविक क्षेत्र राक्षसी एवं तांगरी युद्ध तांगरी नामक दो ग्रामों के बीच स्थित था। तालीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर का शासक सदाशिवराय था, किंतु वास्तविक शक्ति उसके मंत्री राम राय के हाथों में थी। राम राय एक योग्य शासक था। उसने बहमनी राज्यों के मुस्लिम शासकों के मध्य फूट डालने का प्रयास किया, किंतु सफल नहीं हुआ। तालकोटा के इसी युद्ध में हुसैन निजाम शाह ने अपने हाथों से राम राय का वध कर दिया था। अब अगला प्रश्न है, तालीकोटा का युद्ध लड़ा गया था? तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी, विजयनगर और बीजापुर, अहमदनगर तथा गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं के बीच। विजयनगर और बीजापुर, अहमदनगर तथा गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ा गया था। अगला प्रश्न है, जब राजा वोडियार ने मैसूर राज की स्थापना की, तब विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? तो इसका उत्तर है वेंकट द्वितीय। अरा सॉरी अराविडु वंश की स्थापना 1570 के लगभग तिरुमल ने सदाशिव को अपदस्थ कर पेनुकोंडा में की थी। इसका उत्तराधिकारी रंग प्रथम हुआ। रंग प्रथम के बाद वेंकट द्वितीय शासक हुआ। उसने चंद्रगिरी को अपना मुख्यालय बनाया। विजयनगर के महान शासकों की श्रृंखला में यह अंतिम वंश था। वेंकट द्वितीय राजा वोडियार का समकालीन था, जिन्होंने 1612 ईस्वी में मैसूर राज की स्थापना की थी। अब अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? तो इसका उत्तर है भू राजस्व। विजयनगर राज को विभिन्न स्रोतों से आय प्राप्त होती थी, यथा भू राजस्व, संपत्ति कर, व्यापारिक कर, व्यावसायिक कर, उद्योगों पर लगाए गए लगाए जाने वाले कर, सामाजिक और सामुदायिक कर तथा अपराधों के लिए आरोपित अर्थदंड। राजस्व का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत भूमि कर था। भूमि का भली भांति सर्वेक्षण किया जाता था और उपज का एक बटा छह भाग भूमि कर के रूप में वसूल किया जाता था। शिष्ट नामक कर राज की आय का प्रमुख स्रोत था। केंद्रीय राजस्व विभाग को अट्ठावने अर्थात अस्तवन या फिर अथवन कहा जाता था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान के खंडहर विजयनगर की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो इसका उत्तर है हम्पी। हम्पी के खंडहर विजयनगर साम्राज्य का प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करते हैं। विजयनगर काल में बिना विरूपाक्ष मंदिर यहीं पर अवस्थित है। हम्पी यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में भी सम्मिलित है। अगला प्रश्न है, विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? तो इसका उत्तर है बुक्का प्रथम। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का ने 1336 ईस्वी में की थी। अपने इस साहसिक कार्य में हरिहर एवं बुक्का ने अपने गुरु विद्यारण्य तथा वेदों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायन से प्रेरणा ली थी। विजयनगर साम्राज्य में कुल चार राजवंश हुए, संगम वंश, शालुव वंश, तुलुव वंश एवं अराविडु वंश। संगम वंशी शासक बुक्का प्रथम ने तेरह ईस्वी में चीन के सम्राट के पास अपना दूत मंडल भेजा था। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन तक्षित स्तंभ संगीतमय स्वर निकालते हैं, कहाँ अवस्थित है? तो यह जो है हम्पी में अवस्थित है। विट्ठल मंदिर का निर्माण विजयनगर साम्राज्य के तुलु वंश के महाप्रतापी राजा कृष्णदेव राय ने करवाया था। इस मंदिर में स्थित छप्पन तक्षित स्तंभ संगीतमय स्वर निकालते हैं। इस मंदिर का निर्माण विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी में किया गया था। तो यह था इस चैप्टर का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आए हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं नए चैप्टर के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।